नमस्कार, BOLTA BIHAR NEWS MEDIA में आपका स्वागत है। नवरात्र के चौथे दिन हुई मां कुष्मांडा की पूजा। नावकोठी प्रखंड क्षेत्र अन्तर्गत डफरपुर पंचायत में वृन्दावन और नव युवक दुर्गा स्थान छतौना नावकोठी हायस्कूल के मैदान, वैष्णवी दुर्गा मंदिर, पुरानी दुर्गा स्थान गौरीपुर एवं देवपुरा के दुर्गा मंदिर और घरों में नवरात्रि के चौथे दिन मां कुष्मांडा की भक्ति पूर्वक पूजा आराधना की गई। नवरात्रि के चौथे दिन देवी को कुष्मांडा के रूप में पूजा जाता है। अपनी मंद हल्की हंसी के कारण अखण्ड यानी ब्रह्मांड को उत्पन्न करने के कारण इस देवी को कुष्मांडा नाम से अभिहित किया गया है। जब सृष्टि नहीं थी, चारों तरफ अंधकार ही अंधकार था,तब इसी देवी ने अपने ईषत् हास्य से ब्रह्मांड की रचना की है। इसलिए इसे सृष्टि की आदिस्वरूपा या आदिशक्ति कहा गया है। इस देवी की आठ भुजाएं हैं,इसलिए अष्टभुजा कहलाई। इनके सात हाथों में क्रमशः कमण्डल, धनुष, बाण, कमल, पुष्प, अमृतपूर्ण कलश, चक्र, गदा है। आठवें हाथ में सभी सिद्धियों और निधियों को देने वाली जप माला है। इस देवी का वाहन सिंह है और इन्हें कुम्हड़े की बलि प्रिय है। संस्कृत में कुम्हड़े को कुष्मांड कहते हैं,इसलिए इस देवी को कुष्मांडा। इस देवी का वास सूर्यमंडल के भीतर लोक में है। सूर्यलोक में रहने की शक्ति केवल इन्हीं में है, इसलिए इनके शरीर की कांति और प्रभा सूर्य की भांति ही दैदीप्यमान है। इसके ही तेज से दसों दिशाएं आलोकित है। ब्रह्मांड की सभी वस्तुओं और प्राणियों में इन्हीं का तेज प्राप्त होता है। पवित्र मन से नवरात्रि के चौथे दिन इस देवी की पूजा आराधना करना चाहिए। इससे भक्तों के रोगों और शोकों का नाश होता है तथा उसे आयु, यश, बल और आरोग्य प्राप्त होता है। नावकोठी से नवीन कुमार मिश्रा की रिपोर्ट।